और आइट गई तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप पिक्सा टैप का यूज करके इस तरह का फोडो एडिटिंग कैसे कर सकते हो यानि कि अपने फोडो को पुड़ा अच्छे तरीके से रिटाच कर सकते हो और बहुत ही अच्छा अच्छा अप इस वीडियो और देखना चाहते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेलाइके ने उसे जरूर आउन करें इस तरह की कमाल की वीडियो जरौद सुबह के आट बजए मिलती रहती है तो चलिए कमाल की वीडियो को करते हैं स्टार्ट में आर्या आप देख रहे हो इस फटो को उपें कर लेना होगा पिकसा ट्याप के अंदर आप आप अपका अपनी नॉन मलतous मौट को ओपन के जी लिए सबसासे पहले जनके उलक में मकिल निसकी लाइश्करिश और बैस की लिए करने बात सबसे ने स्टिरेशन को इंक्रीज करने का तो यहां से हम सेडरेशन को लगभग 85 कर देंगे और हाइलेट्स के आपको थोड़ा सा कम करना है और सहाड होग को यहांसे चौदा पंज्र करेंगे और कुछ इस तरीके से हम चला देंगे इसे अपनी फेस पर ठीक है तो याद रहे कि ये जो भी हमने अभी अभी अज्जस्ट्मेंट करा है जैसे कि सिचुरेशन को बढ़ाया है एक लारीटी को बरहा है हाइले को कम किया तो यह सारी हमारी बैक्गरांड और हमारी के लिए थी ठीक है तो यह अपनी पीजिए हैंड और लेक पे बिल्कुल नहीं रखेंगे ठीक है तो हम यहां से फेस्ट हैंड और लेक से एरेस कर देते हैं कुछ इस तरीके से हम जल्दी da जलोधी से एसे कर लेता हैं तो फेस हैंड को सिंप्लि यहां से कर्लेना है थी bakın अगर एस्थ कर लेने के बाद भीशा हो ताप एड्जेस्टेमिंट कर सकते हो यहां पई अपनों देख वारे लायट की कि इसंपको क्लिक करना है यानि की आपको कलर रिप्लेस को स्लेक्ट कर लेना है आपको थर्ड नमबर पर मिल जाएगी ठीक है अब यह जो आपको प्लस का आइकोन नजर आड़ा है इसे आपको अपनी ग्रीन वाले बैक्गरॉंड पर इस तरह से रख देना है रख देने के बाद रहे जरा से गलती होगे तो मै भी रख सकते हो डिप्लेस को आप लेफ्ट और राइट करके देख सकते हो ठीक है यह वाला कलर मुझे अच्छा लग रहा है तो यहां पर करके मैं सिंप्ली डेन कर दूंगा अब आप लोग देख पार होगा इसकी लाइट रूम में कितना जंजर्ट होता है और पिक्सा ट करने के बाद यहां इरेजर पर क्लिक करेंगे और यहां सिंप्ली इंवर्ट कर देना है इंवर्ट कर देने के बाद अपनी फोटो को जूम किजिए और कुछ इस तरीके से कई आपको अपने हैंड पर और फेस पर इसे चलाना है ठीक है तो पिछला जो भी हमने अड्रस्मे पर इस तरह से चला देना है ठीक है फेस हैंड और लेक पर तो यहां पर चला देने के बाद अब आप लोग देख पार हो कि आपकी फेस के अंदर काफी ज़्यादा अंतर आ गया है मतलब आपका फेस पहले से ज्यादा वाइट दिख जाएगा ठीक है तो यहां पर आप लोगों को कैसी लेगी है यहां से अपनी फोटो को सिम्पली सेब कर लेंगे दोस्तो इस तरीके से आपको अपनी फोटो को कुछ इस तरीके से मुझी रेड टोन में एडिट करना था मुझे उमीद है कि यह वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए और अपने भाई को सपोर्ट कीजिए आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत है क्योंकि वीडियो पे यानि कि आप लोग बहुत ही वीडियDING को कम दिख रहे हो चलो कोई सब्सक्राइब आप जी नहें भी मिलते हैं किसने जोंट बीडियो में तब तक के लिए लफ यह खो और वह